दोस्तों, जीवन में बिना संघर्ष किये सफलता नहीं मिलती। यह कहानी भी संघर्ष और सफलता की प्रेणा दायक कहानी है। एक बार की बात है, एक बार एक लड़का अपने दादा जी से मिलने गया। उसके दादा जी बहुत अनुभवी और बुद्धि मान व्यक्ति थे। एक दिन उसने अपने दादा जी से पूछा, दादा जी मैं आपकी तरह सक्सेस्फुल कैसे बन सकता हूँ। क्या आप मुझे बता सकते हैं। दादा जी मुस्कुराये और उसे अपने साथ बाहर ले गये। उसे एक पौधे की दुकान पर ले गये। वहाँ उन्होंने दो छोटे-छोटे पौधे खरी दे और घर वापस आ गये। फिर दादा जी ने एपौधा घर के गमले में लगाया और दूसरे पौधे को घर के बाहर लगा दिया। और लड़के से पूछा, तो बिटा बताओ, कौन सा पौधा जल्दी बड़ा होगा। लड़का सोचने लगा फिर उसने कहा दादा जी जो पौधा घर के अंदर है वो जल्दी बड़ा होगा क्योंकि वो सेफ है कोई भी रित्म उसे हाने नहीं पोचा सकती जबकि बाहर के पौधे को इन सभी रित्मों का सामना करना पड़ेगा दादा जी मुस्कुराने लगे और उन्होंने कहा ठीक है जब तुम अगली बार आओगे तब मैं तुम्हारे सवालों का जवाब दूँगा लड़का वापस शहर आ गया और अपने कामों में व्यस्त हो गया दो साल बाद लड़का वापस अपने दादा जी के पास आया उसे अपने सवालों का जवाब जानने की बहुत उच्छुकता थी उसने दादा जी से कहा दादा जी मैंने आपसे जो पिछली बर स्वाल किया था कि मैं कैसे आपकी तरह सक्सेस्फुल बन सकता हूँ क्या आज आप मुझे बताएंगे दादा जी फिर से मुस्कुराने लगे और उन्होंने कहा क्या तुम्हें वो दो पौधे याद है जो हमने एक घर के अंदर और एक बाहर लगाया था लड़के ने बोला हाँ दादा जी मुझे याद है तो चलो उन्हें देखते हैं दादा जी पहले उसे घर वाला पौधा दिखाने ले गए जो की अभी तक बहुत छोटा था फिर दादा जी उसे बाहर वाला पौधा दिखाने के लिए ले गए वो पौधा एक विशाल पेड़ बन गया था लड़का उस पेड़ और उसकी शाखाओं को देखता ही रह गया फिर दादा जी ने कहा तुमने तो कहा था कि घर वाला पौधा सेफ है इसलिए वो जल्दी बड़ा हुगा लड़का हैरानी से उन्हें देखने लगा उसके मन में यही सवाल था ऐसा कैसे हुआ फिर दादा जी ने उसे बताया जो संगहर्ष करता है मुसीबुतों से लड़ने की शक्ती उसी में होती है बाहर वाले पौधे ने धूब, सर्थी, बारेश, आंधी, तुफान, इत्यादे सभी मुसीबुतों का सामना डट कर किया था इसलिए आज उसकी एक विशाल हस्ती है और घर वाला पौधा इसलिए छोटा है क्योंकि उसने इन मुसीबुतों का सामना नहीं किया फिर दादा जी ने बोला जीवन में अगर सफल होना चाहते हों तो जीवन में आने वाले सभी मुसीबुतों का डट कर सामना करो